जै माता दी मित्रो आप सबी का आपके अपने चैनल एस्टो फ्रेंड अंचु और अंचु जी की रेमेडिस में स्वागत है मैं अंचु गुपता एस्टो लॉजर्ट वास्टो एक्सपर्ट पामेस्ट रेनियूम लॉजिस्ट मित्रो घरों में होने वाली कुछ छोटी छोटी बाते ऐसी होती हैं जिससे हमें संकेत मिलते हैं कि हमारे जीवन में आने वाली हैं कुछ परेशानिया दरिदरता ऐसे हमें कुछ संकेत मिलते हैं जिनसे हम जान सकते हैं जोतिश के अनुसार जब दरीदृता बढ़ने वाली होती है यनि कि दरीदृता की संभावना होती है तो कुछ छोटी छोटी बाते हमें इशारा करती हैं अगर हम इन बातों को पहचान लें तो अपने घर में दरीदृता को आने से रोग सकते हैं मित्रो आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगी कि गरीबी बढ़ने वाले वो कौन से संकेत हैं जो आप जिने पहचान सकते हैं मित्रो यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो सब्सक्राइब सरूर करें वीडियो को लाइक सरूर करें जादा से जादा शेयर करें मित्रो जब भी जीवन में कोई परेशानी आने वाली होती है तो उसका सबसे पहले असर हमारे घर के तुलसी के पौधे पे पढ़ता है यदि आपने घर में तुलसी का पौधा लगा रखा है तो सबसे पहला असर उस पे पढ़ेगा वह पौधा सूखने लगेगा और जब पौधा सूख जाता है आपको लगता है कि पौधा सूख गया है मुझे बदल लेना चाहिए आप दूसरा लेकर आते हैं तो वह भी सूख जाता है जब तुलसी का पौधा बार बार सूखने लगे तो ये समझ लेना चाहिए कि ये घर में दरिद्रता आने का संकेत है घर में यदि खाने पीने के पदार्थों में काली चीटियां होने लगें तो समझ लेना चाहिए कि ये पूरे वक्त का इशारा है ऐसी सिती में घर के खात पदार्थों पर विशेश ध्यान दें खाने पीने की चीजों में चीटियां ना होने दें, क्योंकि यह धरीदरतर का संकेत है, तो इस पे ध्यान रख कर ही आप धरीदरता को आने से रोक सकते हैं, यदि आपने घर में पेड़ पौधे लगा रखे हैं, और उनकी पत्यां सूखने लगी हैं, तो ये भी घर में गरी जल देना चाहिए यदि कहीं से कोई पत्ती सूख रही है तो उसे काट दें आप पेड़ पौदों का विशेश तोर से ध्यान रखें यदि आप ध्यान रखते हैं तो आप दरिद्रता और गरीबी को अपने जीवन से दूर कर सकते हैं घर में जाडू लक्ष्मी जी का प्रती होती है क्योंकि जाडू हमारे घर से दरिद्रता को दूर करके सुक समृरिती वा खुशाली लाती है जाडू पर कभी भी पैर नहीं लगाना चाहिए ना ही जाडू को कभी ऐसे सान पर रखना चाहिए जो आने जाने वाले लोगों को कहीं से भी दिखे है। zo को हमेशा छु हमेशा ध्यान रखें जाडू को हमेशा संभाल कर रखें अब यदि आपके घर में कोई छोटा बच्चा अचानक ही जाडू लगाने लगे तो समझ लेना चाहिए कि आपके घर में कोई महवान आने वाला है सूरियास के बाद कभी भी जाडू नहीं लगानी चाहिए सूरिया पुनां पूहा, ब्रह्म मूरत में घर में ज़ाड़ु लगाते हैं, तो यह सब से शुब् माना जाता है, जाड़ु को कभी भी उल्टा नहीं रखना चाइए, ज़ाड़ु को कभी भी खडा करके नहीं रखना चाइए, एधि आप जाड़ु को उल्टा रखेंगे, या जाडू को कभी खड़ा करके ना रखें, जाडू को हमेशा लेटा कर और छुपा कर रखें, यदि घर का कोई भी विक्ति किसी कारे के लिए घर से बाहर जा रहा है, तो उसके जाने के तुरंत बाद जाडू ना लगाएं, यदि आप किसी के जाने के तुरंत बाद जाडू लगाते हैं तो घर में दरिद्रता और परेशानी आती है जब भी कोई वेक्ति बाहर जाए तो उसके जाने के कम से कम दो घंटे बाद आप जाड़ू लगाएं जाड़ू मालक्ष्मी का प्रतीक है इसलिए जैसे हम घर में धन को छुपा कर रखते हैं उसी तरह जाड़ू को भी छुपा कर रख देना चाहिए यहां वहां कहीं ऐसे नहीं रखना चाहिए क्योंकि जाड़ू यहां वहां कहीं पर भी पड़ी रहेगी तो उस परिवार की आर्थिक सिती खराब रहती है मित्रों दूद उबालते समय जरूर धियान रखें दूद यदि उबल कर बार ब लेश बड़ा रहता है तो ध्यान रखें कि दूद बार बर उबलना नहीं चाहिए यानि कि दूद बार बर उबल कर नीचे नहीं गिरना चाहिए यदि आप किसी काम से बाहर जा रहे हैं और घर लोटते समय आपने दरवाजे पर छिपकली देखी हो अचाना कि आपको अकसा नहीं रहता तो बूरा वक्त भी टल जाता है यदि आपको घर में अचानक से चिपकली दिख जाए तो इसे शुब माना जाता है ये आपके लिए अच्छी है और यदि आपने कोई नया घर खरीदा है या आपने कोई नया घर बनवाया है और घ्रह प्रवेश से पहल उस घर में आपको कोई मरीवी चिपकली मिल जाती है तो उस घर में घ्रह प्रवेश करने से पहले पूजा हवन सरूर कराएं पूजा हवन कराने के बाद ही उस घर में प्रवेश करें यदि आप ऐसा नहीं करेंगे तो उस घर के सदस्यों की कभी भी तरक्की नहीं हो पाती उनके जीवन में हमेशा परिशानिया ही बनी रहती है, तो पूजा पाठ हवन कराने के बाद ही उस घर में प्रवेश करें। अम्मित्रो यदी अचानक से छिपकली यदि माते पर गिर जाती है तो ये शुब संकेत है आपको आने वाले समय में धनलाब होने वाला है और यदि छिपकली आपके सिर पर गिरे या बालो पर गिरे तो ये दुर्भागे की निशानी है यहां तक कि ये मृत्य योग भी बना अब यदि महिलाओं की बाई आग फड़कती है तो आपको ये शुब संकेत मिलता है यनि कि आपके जीवन में कोई खुशाली आने वाली है और यदि क्वारी कन्याओं की दाई आग चारो तरफ फड़कती है तो इसका मतलब है कि बहुत चल्द उनके विवा का योग बनने व परिशानी आने का संकेत देता है कि आपके जीवन में कोई परिशानी आने वाली है अब यदि पुरुशों की लेफ्ट आग फड़कती है तो इसका मतलब है कि आपके जीवन में परिशानी और कस्ट पून समय आने वाला है और यदि पुरुशों की दाई आग फड़कती ह तो आपके जीवन में कोई शुब समाचार आने वाला है यानि कि ये आपके लिए अच्छा संकेत है इसी तरहे कववा कववे से भी शुब और अशुब का पता चलता है यदि किसी स्त्री के सर पर अचानक से कववा आकर बैठ जाए तो इसका मतलब है कि उसके जीवन साती के जीवन में बहुत भारी संकट आने की समभावना है और यदि आपकी छट पर बहुत सारे कववे आकर बैठ जाए तो इसका मतलब है उस घर के मालिक पर बहुत सारी समस्याएं आने वाली है उसके जीवन में बहुत सारी समस्याएं आने वाली है अब यदि आपके घर में काच तूट जाता है यह चीनी मिट्टी के बर्तन बार बार तड़क कर तूट रहे हैं तो यह भी जीवन में दरिद्रता और गरीबी आने का संकेत है तो काच के बर्तनों का हमेशा ध्यान रखें क्योंकि काच के बर्तन तूटना भी अशुब होता है घर में दरिद्रता आती है, घर में गरीबी आती है, घर में परेशानी आती है तो मित्रों यह ती जानकारी कि आप कैसे जान सकते हैं कि आपके जीवन में आपके घर में दरीद्रता वगरीबी आने वाली है इन लक्षनों को पैचान कर आप अपने घर और अपने जीवन और अपने परिवार को सुरक्षित कर सकते हैं अपने जीवन से दरीद्रता वगरीबी को दूर कर सकते हैं मित्रों वीडियो अच्छा और अंशु जी की रेमेडिस को सब्सक्राइब जरूर कर लें बेल आइकन प्रेस करके और पे क्लिक करें जिससे आपको वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलें मित्रो आप मुझे फेस्बुक और इंस्टाग्राम पे भी जॉइन कर सकते हैं लिंक पिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है जै माता दी आपका दिन शुब हो